नमस्कार दिल्ली तक देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ वैशाली मेट्रो ट्रेन दिल्ली का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा बन गई है दिल्ली की अधिक्तम जनता मेट्रो पर ही निर्भर है ऐसे में सरकार जनता को और सहुलियत देनी के लिए नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से शुरू होने वाली एरपोर्ट एक्स्प्रेस लाइन कोरिडोर शिवाजी स्टेडियम, डियू साउथ कैंपस, दिल्ली एरो सिटी, आई जी आई एरपोर्ट टर्मिनल 3 और द्वारका सेक्टर 21 इन साथ मेट्रो स्टेशनों को कनेक्ट करने जा रही है जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने दिल्ली के द्वारका में मेट्रो के नई स्टेशन बनने के लिए परिक्षन कारे जारी है ये कारे मेट्रो के आखरी मेट्रो स्टेशन दौर का सेक्टर 21 से सेक्टर 25 में इस्थित नव निर्मित इंडियन इंटरनाशनल कन्वेंशन तक परिक्षन कारे चल रहा है इस काम को शुरू हुए कुछ दिन ही हुए है और इसका काम 30 से आगे बढ़ रहा है इसी के साथ दिल्ली में नए मेट्रो स्टेशन बनाए जाएंगे इसके लिए सरकार ये निरिक्षन कारे करवा रही है आपको बता दें कि इन साथ स्टेशनों को जोडने के लिए ये कॉरिडोर कुल 24.7 किलोमीटर का होगा अगर दिल्ली सरकार की इस कारे योजना को मनजोरी मिलती है तो इस रूट पर भीड तो कम हो ही जाएगी साथ ही मेट्रो कनेक्टिमिटी भी बढ़ेगी इसके साथ ही इस परियोजना को मंजूरी मिलने से दिल्ली मेट्रो रूट में कुछ नए स्टेशन भी जुड़ जाएंगे इस परियोजना के लिए और दिल्ली की जनता की सहूलियत के लिए दिल्ली सरकार लगातार प्रयासरत है जानकारी के अनुसार दिली की जनता को ये स्टेशन बहुत पहले ही मिल जाते क्योंकि इनकी नीव बहुत पहले ही रखी जा चुकी थी इन नाई स्टेशन का निर्मान कारे 2018 में शुरू हुआ था और इन्हें पूरा करने का समय भी 2021 तक था लेकिन कोविट के वज़र से इनका नर्मान कारे बीच में ही छोड़ना पड़ा जिससे इस परियोजना में इतनी देरी हो गई तो दिल्ली मेट्रो में अगर आप भी सफर करते हैं तो आपको ये जानकारी कैसी लगी कॉमेंट्स में अपने फीडबाक जरूर दे और इसी तरह की हर अपडेट के लिए देखते रहे दिल्ली तक हुआ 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 है